तो दोस्तों आज हम एक सर्किट बनाएंगे, उससे क्या होगा देखिए, जब हम कोई भी एलईडी बल्ब को हम अपने बाहर लगा देते हैं तो वहां पर क्या होता है कि हमें डेली उसे बंद और डेली चालू करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर मैं आज आपको एक ऐसा सर्किट बना के दिखाऊंगा कि जिससे कि वो दिन में अपने आप बंद हो जाएगा और रात में अपने आप ही जल जाएगा। देखिए दोस्तों, यूट्यूब पे आपको बहुत सारी वीडियो देखने के लिए मिल जाती है, लेकिन वहां पर सारी चीज क्या होता है कि हमें उस वीडियो पे प्रॉपर हंड्रेड परसेंट विश्वास होना चाहिए कि वो सर्किट हमारा काम करेगा या नहीं करेगा। लेकिन आपने हमारा चैनल इसलिए ही सब्सक्राइब कर रखा है कि आपको यहाँ पर एकदम ओरिजिनल वीडियो मिलती है, कोई भी इसके अंदर आपको फेक वीडियो नहीं मिलती। क्योंकि देखिए सर्किट आपको हर चैनल पे मिल जाएंगे, लेकिन बात है उसके यूजिंग की कि वो सर्किट वर्किंग करेगा या नहीं करेगा। आप देखिए, आपने कोई यूट्यूब पे वीडियो देखा और वहां पर आपको पता लगा कि आपको ऐसे ऐसे कंपोनेंट लगा के आप ये सर्किट बना लोगे, आप मार्केट से वो कंपोनेंट लेके आ गए, लेकिन बाद में वो सर्किट जब नहीं चलता तो हम बहुत ज्यादा निराश हो जाते हैं और हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक्स का जो सामान हम खरीद के लाते हैं वो सारा पैसा जो हमारा वेस्ट चला जाता है। तो दोस्तों मैं नहीं चाहता कि किसी भी भाई का पैसा जो है वो वेस्ट जाए। हमेशा उसी सर्किट को मैं बना के दिखाता हूँ जो मैं पहले खुद टेस्ट करता हूँ और टेस्ट करने के बाद उसको यूज करके देखता हूँ, और अगर मुझे वो सही लगता है तब जाके मैं उसको वीडियो बनाता हूँ। तो यहाँ पर आज हम देखिए, मैं पूरा सर्किट डायग्राम आपको बना के दिखाता हूँ। तो उसके अंदर आपको एक ट्रांजिस्टर लेना होगा, एक एलडीआर और हमारा तीन सौ तीस के का रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर मैं पूरा सर्किट बना के दिखाऊंगा, फिर आपको प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा कि प्रैक्टिकल में हमारा जो सर्किट है वो किस तरीके से चल रहा है। तो यहाँ पर
कुछ इस तरीके से आपको एक ट्रांजिस्टर लेना है। ट्रांजिस्टर होगा हमारा बी टी एक सौ छत्तीस। इसके अंदर आपको तीन टांग देखने के लिए मिल जाती है ट्रांजिस्टर के अंदर। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर हमारा एक होगा रेजिस्टेंस कनेक्ट, रेजिस्टेंस कनेक्ट होगा। रेजिस्टेंस का हमारा नंबर होगा तीन सौ तीस के, ये किलो ओम का रेजिस्टेंस है हमारा, तीन सौ तीस किलो ओम का रेजिस्टेंस। तो ये यहाँ पर लग गया। फिर यहाँ पर जो हमारा होगा, ये वाला जो होगा हमारा, ये होगा हमारा एलडीआर स्विच। यहाँ पर हमारा एलडीआर का स्विच होगा, ये होगा हमारा एलडीआर। तो ये हमारा एलडीआर स्विच हो गया। अब देखिए कनेक्शन कैसे होंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारा एक बल्ब लगा हुआ है, ये हमारा एक बल्ब है इस तरीके से, और इसमें से दो वायर निकले हुए हैं हमारे। तो यहाँ पर क्या होगा, जो हमारा एसी का बोर्ड है, तो ये देखिए ये हमारा एसी का बोर्ड हो गया। अब इसके अंदर से जो एक वायर है वो हमारा जाएगा यहाँ पर, और जो इसका ये वाला जो पिन है हमारा, इसका जो वायर है ये यहाँ से फिर यहाँ और इस वाले वायर पे जुड़ जाएगा, यानी कि इसके अंदर कनेक्ट नहीं है, सिर्फ इस वाले वायरिंग पे है। फिर ये वाला वायर जो है हमारा डायरेक्ट जो है यहाँ पर जाएगा। तो कुछ इस तरीके से इसके कनेक्शन होंगे। और जो हमारा सर्किट है देखिए इस तरीके से, ये पिन नंबर हमारी one, pin number two, pin number three. तो मैंने यहाँ पर क्या करा है, ये वाला जो एक वायर है बल्ब का वो जोड़ दिया है खाली, और खाली वो जोड़ दिया एक हमारा ये, यानी कि ये जो हमारा आईसी है ये सीरीज के अंदर लगा हुआ है पिन नंबर वन और पिन नंबर टू पे। तो यहाँ पर सिर्फ एक रेजिस्टेंस और एक एलडीआर लगेगा और जो हमारा सर्किट है वो एकदम सही से काम करेगा। और ये है एसी 230 वोल्ट पे काम करेगा, एसी 230 वोल्ट पे हमारा ये सर्किट काम करेगा। तो अब चलते हैं दोस्तों इस सर्किट की टेस्टिंग भी ले लेते हैं। तो मैं आपने डायग्राम का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर लेना चाहें तो। तो यहाँ पर अब मैं आपको सर्किट दिखाता हूँ पूरा बना हुआ। तो देखिए ये हमारा एलईडी है और यहाँ पर देखिए ये हमने सर्किट बना रखा है। तो पहले मैं आपको होल्डर भी निकाल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये हमने क्या कर रखा है इसके अंदर, देखिए ये हमारा ट्रांजिस्टर है, ये देखिए बी टी एक सौ छत्तीस। फिर हमारा ये जो रेजिस्टेंस है देखिए तीन सौ तीस, यहाँ पर देखिए पिन नंबर टू और पिन नंबर थ्री पे रेजिस्टेंस है। फिर जो हमारा एलडीआर है वो पिन नंबर वन और पिन नंबर थ्री पे लगा हुआ है। और जो हमारी ये देखिए वायर है, देखिए पिन नंबर वन और पिन नंबर टू देखिए सीरीज में लगी हुई है वायर, ये देखिए इस तरीके से। अब देखिए स्विच की हम करते हैं टेस्टिंग। तो दोस्तों मैं पहले सर्किट को खुद चला के बना के उसे अच्छे तरीके से यूज करके देख लेता हूँ, जैसे कि हमारे किसी भी सब्सक्राइबर भाइयों का पैसा जो है वेस्ट नहीं जाना चाहिए। क्योंकि देखिए बाद में हम इतनी मेहनत करते हैं और वर्कशॉप सामान भी लेके आते हैं, फिर वो नहीं चलता तो बहुत ज़्यादा निराशा हमें मिलती है देखने के लिए। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने देखिए इसकी लाइन लगा दी। अब देखिए ये एलईडी हमारा हल्का हल्का जल रहा है, लेकिन जब मैं यहाँ पर कोई लाइट को इस तरीके से देखिए जला दूंगा तो ये एलईडी देखिए हमारा पूरी तरीके से बंद हो गया। यानी कि हमारा जैसे कि सूरज निकल जाता है तो ये हमारा लाइट पूरी तरीके से बंद हो जाएगा। लेकिन अब मैं चाहता हूं कि इस लाइट को जलाना है, यानी कि अब रात हो गई यार, तो रात होने के बाद हमें इस लाइट को जलाना पड़ेगा। तो रात होने के लिए हम क्या करेंगे, इसको अंधेरा कर देंगे। तो देखिए जैसे ही अंधेरा करा मैंने, हमारा जो लाइट है वो ग्लो हो गया। अब वापसी जब हमारा दिन निकलेगा तो हमारा लाइट बंद हो जाएगा। तो देखिए कितना अच्छे तरीके से हमारा जो सर्किट है वो काम कर रहा है। और दोस्तों इस सर्किट को आप अगर चाहो तो अपने एलईडी के यहाँ अंदर भी लगा सकते हो, क्योंकि मैंने बाहर से इसलिए लगा के दिखाया क्योंकि यहाँ पर जो है आपको सर्किट पूरी तरीके से एकदम प्रॉपर ओपन दिखाई देता है, तो उनको भाइयों को बहुत आसानी होती है सर्किट को बनाने में। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूंगा।